So hello everyone, welcome back to my YouTube channel. So friends, जैसे कि आप लोगों को पता है कि आज यूजीएससी का फर्स्ट राउंड का सीट allotment जारी होने वाला है और उसका डेट भी आ चुका है। जैसे कि मैंने आपको लाइव में बताया था कि आप लोग का दो तारीख को बारह बजे के बाद आप लोग का सीट allotment Download होगा। तो फ्रेंड्स, अब बात आ जाता है कि भैया आज दो तारीख हो चुका है, अभी तक Link Active नहीं हुआ है। तो यही मैं बताने आया हूँ कि अब आप लोग का लिंक कब Active होगा ताकि आप फर्स्ट राउंड का सीट allotment Download कर सकते हो। उससे पहले मैंने बता दिया था कि आपको सीट allotment रिजल्ट Download करने से पहले आपका यूजर आईडी पासवर्ड आपको याद रखना होगा। उसके बाद लॉगिन जैसे ही करते हो तो सबसे पहले आपको जो भी कॉलेज आपको मिलता है वो दिखा दिया जाएगा। उसके बाद यदि आप सीट allotment के लिए Download करना चाहते हो तो उससे पहले आपको अपग्रेडेशन आएगा, अपग्रेडेशन में फ्रीज फॉल्ट आएगा। यदि आप वो पार्टिकुलर जो भी आपका फर्स्ट राउंड में जो कॉलेज आपको दिखाया गया है यदि अच्छा लगता है, आपके चॉइस के अकॉर्डिंग मिला है तो आप फ्रीज कर दीजिए, अदरवाइज आपको नहीं मिला है तो फ्लोट करके आप Download कर सकते हो। अब बात आ जाता है कि भैया आ जाता है कि लिंक कब तक Active होगा यूजीएससी का फर्स्ट राउंड का सीट allotment के लिए। तो फ्रेंड्स, आज जो कि शाम आठ बजे के पहले कभी भी हो सकता है Link Active. तो मैं लाइव आकर भी बताऊंगा कि कैसे आपको स्टेप बाय स्टेप करना है और सारा डॉक्यूमेंट्स आप लोग रखना। जब आपका डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए जाते हो तो सारा इंपॉर्टेंट डॉक्यूमेंट अच्छे से कवर कर लेना ताकि वहाँ पर किसी भी प्रकार का कोई भी गलती ना हो। तो मैं उस पर एक वीडियो भी बना दिया हूँ डॉक्यूमेंट से रिलेटेड, तो वो वीडियो जाकर आप लोग देख सकते हो। जैसे कि यहाँ पर आप देख सकते हो कि पहले तीस तारीख को आप लोग को आना था सीट allotment, लेकिन आज दो तारीख है और दो तारीख को आप लोग का आज शाम आठ बजे के पहले कभी भी Link Active हो जाएगा, तो आप लोग Download कर सकते हो। आपको डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए इकतीस तारीख से दो तारीख था, लेकिन इसको बढ़ाकर तीन तारीख से लेकर पाँच तारीख तक तो आपको फर्स्ट राउंड का कर दिया गया है। सेकंड के लिए मैं बात करूं, यहाँ पे allotment पहले नौ तारीख को था, लेकिन अब ग्यारह तारीख को कर दिया गया है फिर से बढ़ाकर। और जब डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन के लिए दस तारीख पहले था, दस से बारह, लेकिन उसको बढ़ाकर बारह से चौदह तारीख कर दिया गया है, चौदह अगस्त। तो उससे पहले आपको सारा क्या एडमिशन हो जाएगा। उसके बाद आप लोग का क्लास पंद्रह अगस्त के बाद आप लोग को शुरू हो जाएगा। तो आज वेट कीजिए, आप लोग शाम आठ बजे के पहले कभी भी Link Active होगा तो मैं लाइव भी आकर आप लोग को बता दूंगा। तो ये चीज़ें थी और आप लोग जाकर सारा डॉक्यूमेंट सरिया लीजिए। और जो चेक स्लिप बायोमेट्रिक है उसका भी ध्यान देकर आप लोग फॉर्म को फिलअप कर लीजिए। तो यही अपडेट था और जैसे ही आता है तो मैं आपको लाइव आकर बता दूंगा। तो चलते हैं। Thank you so much friends.